तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 127 क्या है। हमको दे रखा है find all the points of local maxima and minima and the corresponding maximum and minimum values of the function. ठीक है, तो देखो अपने पास फंक्शन क्या है, हमारा फंक्शन है माइनस थ्री की पावर फोर एक्स की power four minus eight x cube minus forty five by two x square और यहाँ आ जाएगा अपना वन ज़ीरो फाइव, है ना। देखो यहाँ पे आ जाएगा अपना एफ डैश एक्स निकालते हैं, पहला पॉइंट, पहला काम तो यही होता है, तो करो कितना हो जाएगा, यहाँ आ जाएगा minus three x cube, four से फोर कट जाएगा जैसे नीचे आएगा, फिर यहाँ पे आ जाएगा minus twenty four x square, फिर देखो यहाँ पे देखो टू नीचे करोगे तो कट जाएगा, तो फोर्टी फाइव एक्स और वन जीरो फाइव तो आपको पता है जीरो आ जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे देखो क्या आ जाएगा, इसको हम जीरो के इक्वल पुट कर पुट करेंगे तो देखो यहाँ से कुछ कॉमन आ रहा है क्या, हम देखो माइनस थ्री एक्स कॉमन आ रहा है, यहाँ आ जाएगा एक्स स्क्वायर, यहाँ आ जाएगा एट एक्स और यहाँ आ जाएगा अपने साथ में प्लस फिफ्टीन इक्वल्स टू जीरो। तो देखो यहाँ से दो चीज़ें हो जाएंगी, एक तो आ जाएगा एक्स इक्वल्स टू जीरो और एक आ जाएगा अपना x square plus eight x plus fifteen equals to zero. देखो कहीं यहीं पे ये अपना वो तो नहीं हो रहा मिडल टर्म स्प्लिट, तो हो तो रहा है x square plus three x plus five x plus fifteen equals to zero. अब यहाँ से देखो एक्स की क्या क्या वैल्यू आ जाएंगी, दो चीज़ें आ जाएंगी, x plus three into x plus five equals to zero, है ना। तो एक्स की दो वैल्यू आ जाएंगी क्या क्या, माइनस थ्री और माइनस फाइव। चलो देखते हैं किसके लिए क्या वैल्यूज़ आएंगी, है ना। तो उसके लिए तो मतलब किसके लिए मैक्सिमम है किसके लिए मिनिमम है, ये ये चेक करने के लिए अपने को एफ डबल डैश एक्स की जरूरत पड़ती है। तो एफ डबल डैश एक्स निकालो कितना आ जाएगा, देखो माइनस थ्री एक्स क्यूब है तो कितना हो जाएगा माइनस नाइन एक्स स्क्वायर, फिर यहाँ पे देखो कितना हो जाएगा minus twenty four, twenty four into three कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फोर इंटू थ्री का स्क्वायर, हाँ twenty four into two forty eight x हो जाएगा। फिर यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ माइनस फोर्टी फाइव बच जाएगा, है ना। अब एक एक करके पुट करके देखो क्या आ जाएगा, एफ डबल डैश जीरो कितना हो जाएगा, एफ डबल डैश जीरो अपना हो जाएगा, यहाँ पे देखो ये पूरा जीरो हो जाएगा तो माइनस फोर्टी फाइव आ जाएगा। सिमिलरली एफ डबल डैश आप पुट करके देखेंगे किसको, हाँ, अपना माइनस थ्री को पुट करके देखो कितना आता है, तो देखो ये तो हो जाएगा माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन, नाइन नाइन से माइनस एट्टी वन हो जाएगा। फिर यहाँ पुट करेंगे तो twenty four two three two two four से ट्वेल्व वन फोर्टी फोर आ जाएगा। और यहाँ पे देखो कितना आ जाएगा, देखो ये, लेकिन ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और यहाँ आ जाएगा माइनस फोर्टी फाइव। तो देखो ये देखो minus eighty one minus forty five हो जाएगा माइनस वन ट्वेंटी सिक्स और ये आ जाएगा वन फोर्टी फोर। तो ये ओवरऑल क्या आ रहा है अपना, ओवरऑल आ रहा है पॉजिटिव, ये याद रखना ये ओवरऑल कैसा आ रहा है नेगेटिव, ठीक है। और अगर हम बात करें F double dash minus five की तो पुट करो कितना हो जाएगा, देखो यहाँ पे आ जाएगा twenty five, twenty five nine जा minus two hundred and twenty five और यहाँ क्या जाएगा, यहाँ पे देखो आ जाएगा फाइव एट ज़ा फोर्टी, फोर्टी का फोर, यहाँ आ जाएगा टू फोर्टी और यहाँ आ जाएगा माइनस फोर्टी फाइव। तो देखो कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा माइनस टू सेवेंटी और ये आ जाएगा, हाँ यहाँ प्लस हो जाएगा और यहाँ आ जाएगा प्लस टू फोर्टी। तो ये ओवरऑल कैसा हो गया, ओवरऑल ये भी अपना आ गया पॉजिटिव। इट मीन्स ये पॉजिटिव पॉजिटिव है, इट मीन्स ये क्या होंगे, ये अपना minima होगा, अच्छा ये पॉजिटिव नहीं है, सॉरी सॉरी, ये अपना नेगेटिव है, है ना, ये अपना नेगेटिव है। तो सिर्फ ये अपना क्या होगा, ये अपना होगा minima, और बाकी ज़ीरो पे अपना maxima होगा, और यहाँ पे minus two seventy minus forty वाले में भी अपना maxima होगा, ठीक है। ये ओवरऑल भी नेगेटिव आ रहा था। फटाफट निकालते हैं। तो पहली मिनिमम वैल्यू क्या आएगी, एफ ज़ीरो, पहली मिनिमम वैल्यू देखते हैं क्या है। तो इसको पुट करोगे तो देखो ये तो पूरा ज़ीरो ही हो जाएगा क्योंकि एक्स वाली टर्म्स है, है ना। यहाँ भी देख लो, यहाँ पूरा ज़ीरो हो जाएगा, तो सिर्फ कितना आ जाएगा, वन ज़ीरो फाइव बचेगा। और बात करते हैं दूसरी ज़ीरो वैल्यू, दूसरी मिनिमम वैल्यू जो कि एफ माइनस फाइव आ जाएगा मिनिमम। तो देखो क्या आ जाएगा, minus three by four, five की पावर फोर, माइनस एट, फाइव की पावर माइनस फाइव की पावर क्यूब, माइनस फाइव आ जाएगा, है ना। और यहाँ आ जाएगा minus forty five by two, five square, और देखो यहाँ कितना आ जाएगा वन ज़ीरो फाइव। तो चलो सॉल्व करते हैं। देखो मैं सॉल्व करके बताता हूँ आपको क्या आएगा। तो ये देखो ये अपना आ जाएगा, देखते हैं क्या आ रहा है, ये अपना सॉल्व करते हैं। हाँ देखो ये आ जाएगा अपना two ninety five by four. अच्छा अच्छा सॉरी, देखो ये गलती कर दी मैंने, ये मैक्सिमम वैल्यूज़ है ना कि मिनिमम वैल्यूज़ है ना, ये मैक्सिमम वैल्यूज़ है, ठीक है। देखो यहीं लिखा था कि देखो ये मैक्सिमम वैल्यू है, ये भी मैक्सिमम वैल्यू, और यहाँ ऊपर आगे मिनिमम लिख दिया है ना। तो अपना एफ माइनस थ्री क्या आएगा, अब ये है अपनी मिनिमम वैल्यू, तो मिनिमम वैल्यू बताओ कितनी आ जाएगी, यहाँ आ जाएगा देखो minus three by four, minus three की पावर फोर, माइनस एट, और यहाँ आ जाएगा थ्री की पावर थ्री, और यहाँ आ जाएगा minus forty five by two, यहाँ आ जाएगा थ्री का स्क्वायर, और यहाँ आ जाएगा वन ज़ीरो फाइव। तो चलो सॉल्व करके बताता हूँ, देखो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा अपना, हाँ तो देखो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा अपना, देखो लिखते हैं, यहाँ हो जाएगा अपना ये two thirty one by four हो जाएगा, ठीक है। तो ये आ गया अपना मिनिमम वैल्यू, ये आ जाएंगी अपनी दो local maximum values, ठीक है।